हेलो एवरीवन, तो फ्रेंड्स आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ सिंपल कुर्ती की कटिंग। तो इसमें जो है दो पार्ट बनेंगे, आज मैं कटिंग बताऊंगी और इसका जो नेक्स्ट पार्ट होगा उसमें पूरी stitching बताऊंगी और बहुत ही सिंपल वे में बताऊंगी। तो मैं आपको कपड़ा दिखा देती हूँ अपना। तो ये देखिए, ये मेरी कुर्ती का कपड़ा है, ये फर्स्ट पार्ट हो गया और ये इसका सेकंड पार्ट हो गया। ये देखिए इस तरीके से, और जिस यहाँ पे शोल्डर से ये जॉइंट था तो मैंने इनको अलग कर लिया है। तो इसका जो ये एक पार्ट थोड़ा छोटा है, मतलब हमारी कुर्ती जितना लेंथ तो है पर जो फोल्डिंग का होता है ना वो इसमें नहीं है। तो नीचे हम क्या करेंगे, बॉर्डर लगा देंगे तो इसमें पूरा हो जाएगा। तो ये इसको तो हम फ्रंट पार्ट बना लेते हैं, सेकंड पार्ट थोड़ा लंबा है तो उसको हम बैक पार्ट बना लेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से है। अच्छा, यहाँ पे जो आपका मेज़रमेंट का सबसे बड़ा वाला साइज है, जैसे आमतौर पर जो सबसे बड़ा वाला साइज होता है वो हिप का होता है, तो यहाँ पे हिप साइज जो है साढ़े दस इंच है, मतलब दस इंच था उसमें जब हम, मतलब दस इंच नहीं था, दस इंच में चौथा कर रही हूँ चालीस का, तो जैसे दस इंच हुआ उसमें हाफ इंच हम और ऐड करते हैं लूजिंग के लिए, तो साढ़े दस इंच हो गया हिप माप। और इसमें हमने डेढ़ इंच और प्लस करना है और ये कपड़े पे निशान लगा के इसको फोल्ड कर लेंगे। ये सबसे आसान तरीका है। तो ये देखिए, जब हमने साढ़े दस में डेढ़ इंच प्लस किया तो हो गया बारह इंच। तो ये इस तरीके से यहाँ से लेके यहाँ तक मैंने बारह इंच पे निशान लगाया। ऐसा ही निशान मैं इस साइड भी लगा लूँगी। तो ये देखिए इस तरीके से लगाने के बाद अब हम इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे और ये निशान जो हमने लगाया था उसी पे मैं इसको इस तरीके से पकड़ के इस तरीके से फोल्ड कर लूँगी। तो हमें उतना ही कपड़ा मिल जाएगा जितना हमें हमें कुर्ती बनाने में लगेगा, और बाकी का जो ये आप एक्स्ट्रा कपड़ा देख रहे हैं ना, ये हमारा पूरा निकल जाएगा स्लीव बनाने में। मैं एक बात और बता देती हूँ आपको कि जैसे इसके सेंटर में ना एक डिज़ाइन था, यहाँ पे था एक डिज़ाइन, तो ये देखिए ये डिज़ाइन था, तो इसको हम अगर ये डिज़ाइन नहीं निकालते तो इसको सेंटर से ही बनाना पड़ता, तो हमारा काफ़ी कपड़ा वेस्ट हो जाता। तो ये मैंने निकाल दिया है। तो अब हम इसको साइड से भी निकाल सकते हैं। तो मैं इसको बिछा लेती हूँ। तो ये देखिए इस तरीके से बिछाने से हमें सिर्फ कुर्ती में जितना यूज़ होना है उतना ही कपड़ा मिलेगा। तो इसकी मैं यहाँ से कटिंग कर लेती हूँ। तो इसकी तो मैं कटिंग करूँगी, जो इसका दूसरा वाला पीस है उसको भी इसी तरीके से कटिंग करके हम दोनों एक साथ बिछा लेंगे। चलिए इतना कर लेते हैं। तो फ्रंट देखिए, फ्रंट को तो मैंने इस तरीके से किया था, ये बैक पीस को भी मैंने ऐसे ही कर लिया है। यहाँ पे एक बहुत ज़रूरी बात है, ये आप देख रहे होंगे कपड़ा जो है हमारा प्रिंट वाला है, और ये जो प्रिंट है ना, आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है। अगर आपका भी प्रिंट वाला कपड़ा है और सारे ये ऊपर की तरफ ही जा रहे हैं तो आपको दोनों पीस इसी तरीके से लेने हैं कि ऊपर तरफ ही जाएं। तो ये देखिए, ये हम लंबा पीस है तो इसको हम बैक बनाएंगे और ये हमारा फ्रंट पीस थोड़ा छोटा है तो इसको हम फ्रंट बनाएंगे। इसमें हम बॉर्डर लगाएंगे तो पूरा हो जाएगा। तो ये देखिए, इसको मैं इस तरीके से रख देती हूँ। बैक में ये डेढ़ इंच एक्स्ट्रा है तो ये हमारा फोल्डिंग में चला जाएगा बैक का, और फ्रंट में हम लगाएंगे इतना ही बॉर्डर और ऊपर से बिल्कुल बराबर है। तो चलिए अब हम निशान लगा लेते हैं। तो हमारा जो कुर्ता बन के रेडी होगा ये 42 तक हो जाएगा। तो शोल्डर का निशान देख लेते हैं हम। शोल्डर 15 इंच है तो उसका हम साढ़े सात लेंगे, मतलब हाफ लेना होता है उसका। पर यहाँ पे एक बात और है कि अगर आप डीप नेक बना रहे हैं, मतलब बैक का भी डीप है और फ्रंट का भी डीप है, तो नॉर्मल शोल्डर से पूरा डेढ़ इंच कम हो जाएगा आपका। अगर दोनों में से एक भी नेक छोटा होता तो मैं इतना ही नॉर्मल शोल्डर लेती, पर अब जैसे हमने डेढ़ इंच कम किया, ये हमारा यहाँ पे साढ़े सात आ रहा है, यहाँ पे डेढ़ इंच कम करेंगे तो हमारा शोल्डर हो गया सिक्स इंच। तो सिक्स इंच हमारे शोल्डर हो गया। यहाँ से आर्म होल लेंगे। वैसे नॉर्मली क्या होता है कि सात इंच तक हम आर्म होल लेते हैं कि जब भी आप पर जब भी आप डीप नेक करते हैं तो उसमें शोल्डर इस तरीके से छोटा हो जाता है, तो इसमें आपको आर्म होल भी छोटा लेना होता है, क्योंकि अगर आप सात इंच ही ले लेंगे तो बहुत ही बड़ा आर्म होल हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे साढ़े छः इंच पे एक निशान लगा रही हूँ, जो कि हमारा आर्म होल लाइन होगी। यही हमारी अपर चेस्ट लाइन भी होती है। एक निशान लगेगा हमारा पंद्रह इंच पर, एक निशान लगेगा हमारा साढ़े इक्कीस इंच पर। तो ये निशान नहीं होते हैं मेन, जो कि नॉर्मली इतना ही लगाया जाता है। तो इन सभी निशानों को मैं सीधा कर लूँगी। तो यहाँ पे जो है हम साढ़े सात पे ही एक निशान लगाएंगे, जो कि हमारा नॉर्मल शोल्डर था उतना ही लेना है, और इस लाइन को मिला लेंगे। एक इंच इससे अंदर, जो कि हमारा फ्रंट का आर्म होल का निशान लगेगा। अब हम मैं चेस्ट की गोलाई का नाप बता देती हूँ आपको। तो यहाँ पे चेस्ट है अड़तीस इंच, अड़तीस का चौथा जब आप करोगे तो साढ़े नौ इंच होता है, और इसमें भी हमने हाफ इंच प्लस करना है, जो कि दस इंच हो जाएगा। कमर का नाप है चौंतीस इंच, तो चौंतीस का चौथा हिस्सा हुआ साढ़े आठ, तो यहाँ पे भी हम हाफ इंच प्लस करेंगे तो नाइन इंच हो जाएगा। अब आते हैं हिप पे। तो हिप है चालीस इंच, चालीस का जब हमने चौथा किया तो दस इंच आया। अब दस इंच में भी हमने हाफ इंच और प्लस करना है तो यहाँ पे साढ़े दस इंच हो जाएगा। यहाँ पे शेप दे देते हैं हम।
तो इस तरीके से निशान लगा लिए हैं मैंने। अब यहाँ पे तो हमें कम ही चाहिए होता है, एक या डेढ़ इंच चाहिए होता है फोल्डिंग का। और इसको हमने बिल्कुल सीधा ही लेना है, आप देख रहे होंगे सीधा ही है, तो इसको पूरा सीधा ही लेना है। और यहाँ पे भी हम ले लेते हैं डेढ़ इंच मार्जिन के लिए, और यहाँ पे भी ले लेते हैं डेढ़ इंच। ये हमारा बैक का आर्म होल का निशान लग गया और ये हमारा फ्रंट का। तो ये देखिए निशान पूरे लग चुके हैं। जब सिलाई करूँगी तभी नेक भी बताऊँगी मैं। तो चलिए इसकी कटिंग कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स कटिंग ये वाली हो गई है। अभी हमने ये फ्रंट का कटिंग करना है, तो ये फ्रंट का पीस मैं इस तरीके से कर लेती हूँ, इसकी कटिंग कर लेती हूँ। तो चलिए अब हम कटिंग कर लेते हैं अपनी स्लीव्स। तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये जो कुर्ती के साइड में सब बचा था ना कपड़ा, इसका हम स्लीव कटिंग करेंगे। यहाँ पे भी उसी चीज़ का ध्यान रखना है, ये ऊपर की तरफ जाना चाहिए क्योंकि हमारी कुर्ती में भी ऊपर की तरफ है। हमने लॉन्ग स्लीव बनानी है और ये इस तरीके से आपको रखना है, सीधा सीधा अंदर रखना है। हो सकता है ये हमें चौड़ाई में कम पड़े, कोई बात नहीं, हम जोड़ लगा लेंगे स्लीव में। तो ये देखिए दो पीस हैं जो कि हमारे साइड से निकले थे कुर्ती के। इसको हमने इस तरीके से बिछाना है। सबसे पहले नीचे से हम सीधा कर लेते हैं इसको, और इस तरीके से हम इसको सेट करेंगे। तकरीबन ये वाली चौड़ाई हमारी 10 इंच होनी चाहिए, तो मैं देख लेती हूँ। और ये जोड़ है ना, बैक में चला जाएगा। ये देखिए इस तरीके से हमने करना है। ये चौड़ाई 10 इंच आ चुकी है। तो अब हम इसमें पहले लेंथ निकाल लेते हैं इसकी। हमारी जो स्लीव की लेंथ है वो है 16 इंच, 3/4 बनेगा ये स्लीव। 16 इंच है तो यहाँ पे हम 18 इंच लेंगे जो कि फोल्डिंग में भी जाएगा। तो यहाँ पे 18 इंच पे। अब ये वाला जो कपड़ा बचा है यहाँ से मैं ये पीस लूँगी इस तरीके से और इसके ऊपर रख दूँगी। इतना इतना रखना है ऊपर जो हमारे सिलाई में दबेगा, तकरीबन हाफ हाफ इंच। तो ये देखिए अब हम निशान लगा लेते हैं अपनी स्लीव का, इसको हटा लेते हैं। ये कपड़ा बचा है हमें नेक में काम आएगा।
तो यहाँ से सबसे पहले हम बॉटम लेंगे। बॉटम जो है हमारा साढ़े पाँच इंच है, तो यहाँ पे तकरीबन एक एक निशान हम साढ़े पाँच इंच पे लगाएंगे और एक निशान हम सात इंच पे लगाएंगे, जो कि डेढ़ इंच इसका मार्जिन होगा। यहाँ पे एक निशान तीन इंच पे लगाएंगे, इसको हम सीधा कर लेंगे। ये निशान लगाना ज़रूरी होता है और हर साइज में इतना ही लिया जाता है, तीन इंच या फिर ज़्यादा से ज़्यादा साढ़े तीन इंच। इसको मैं सीधा कर लूँगी। अच्छा, अब यहाँ पे सबसे अच्छी एक चीज़ आती है कि ये वाली जो चीज़ होती है ना, आर्म होल लेने में काफ़ी दिक्कत होती है, तो आपको कुछ नहीं करना, सिंपल अपना कुर्ता उठाना है जो कटा हुआ है। ये देखिए इस तरीके से रखेंगे और यहाँ पे ऊपर से हाफ इंच छोड़ना है जो सिलाई में दबेगा, और इस तरीके से नाप ले लेना है आर्म होल का। ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए नाइन इंच आ रहा है यहाँ तक ही, जो हमारा ये मार्जिन है इसको नहीं लेना, सिर्फ यहाँ तक नाइन इंच आ रहा है, इसको मैं हटा लूँगी। और अब ये कोने से आपको इस तरीके से रखना है और नाइन इंच पे हम निशान लगा लेंगे। ये देखिए सबसे अच्छा तरीका होता है, इसमें ना आपकी स्लीव कभी छोटी पड़ती है ना कभी बड़ी पड़ती जब आप जॉइंट करते हैं। यहाँ से दो ढाई इंच बिल्कुल सीधा लेंगे और ये शेप दे देंगे। ये देखिए कुछ इस तरीके से ये शेप आएगी हमारी। और यहाँ पे भी डेढ़ इंच हम लेंगे मार्जिन का, इनको मिला लेंगे निशानों को। ये देखिए कुछ इस तरीके से मिलाएंगे। तो ये देखिए हमारे निशान भी लग चुके हैं। अब हम कटिंग कर लेते हैं। जो फ्रंट का ज़्यादा वाला शेप होता है ना, वो अभी ना काटें आप, पहले ये जोड़ लें जो दो पीस है, उसके बाद काटें कि ये बैक में आना चाहिए। और फ्रंट का हम ये नहीं काट सकते अभी, नहीं तो हमारे ये फ्रंट में आ जाएगा जोड़। तो चलिए इसकी कटिंग कर लेते हैं। तो ये कट गई हमारी स्लीव और ये हैं दो जॉइंट जो कि मैं आपको सिलाई वाली वीडियो में बताऊंगी इसको जोड़ना। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.